इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम दवाओं के एक समूह से संबंधित है जिसे एंटीडायरियल कहा जाता है, जिसका उपयोग वयस्कों और तीन महीने से अधिक उम्र के शिशुओं में तीव्र यानी कि अल्पकालिक दस्त के लक्षणों का इलाज करने के लिए किया जाता है। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम को एक पूरक उपचार के रूप में प्रशासित किया जा सकता है जब तीव्र दस्त का इलाज नहीं किया जा सकता है लापरवाही से। तीव्र दस्त तब होता है जब कम से कम चौदह दिनों के लिए प्रतिदिन तीन या अधिक ढीले पानी के मल की अचानक शुरुआत होती है। इस प्रकार का पानी जैसा दस्त मुख्य रूप से वायरल गैस्ट्रोएंटराइटिस नामक वायरस के कारण होता है। बच्चों में यह दस्त रोटावायरस के कारण होता है। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम में रेसकेडोट्रिल होता है, जो एक प्रोड्रग यानी कि निष्क्रिय रूप होता है, जो थियोरफान यानी कि सक्रिय रूप में परिवर्तित हो जाता है, जो छोटी आंत के उपकला ऊतकों पर कार्य करता है। यह हैजा विष या सूजन से प्रेरित इलेक्ट्रोलाइट्स और पानी के आंतों के हाइपरसेरेटियन यानी कि खोने को कम करने में मदद करता है। इस प्रकार Enuff Capsule 100 मिलीग्राम आंतों के संक्रमण की अवधि यानी कि आंत्र पारगमन समय या पाचन तंत्र में भोजन की यात्रा का समय को बदले बिना तेजी से एंटीडायरियल क्रिया करता है। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम का सेवन डॉक्टर के कहे अनुसार ही करें। आपको Enuff Capsule 100 मिलीग्राम का सेवन तब तक करने की सलाह दी जाती है जब तक आपके डॉक्टर ने आपकी चिकित्सा स्थिति के आधार पर इसे आपके लिए निर्धारित किया है। कुछ मामलों में आप कुछ सामान्य दुष्प्रभावों का अनुभव कर सकते हैं, जैसे सिरदर्द, दाने और त्वचा का लाल होना। इनमें से अधिकांश दुष्प्रभावों को चिकित्सा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है और समय के साथ धीरे धीरे हल हो जाएंगे। हालांकि आपको सलाह दी जाती है कि यदि आप इन दुष्प्रभावों का लगातार अनुभव करते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें यदि आपको बुखार है, मल में खून या मवाद है, पुराने दस्त से पीड़ित हैं, एंटीबायोटिक दवाओं के कारण दस्त हैं, गुर्दे या जिगर की समस्याएं, लंबे समय तक या अनियंत्रित उल्टी। अगर सात दिनों तक Enuff Capsule 100 मिलीग्राम लेने के बाद भी आपकी स्थिति में सुधार नहीं होता है तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो Enuff Capsule 100 मिलीग्राम न लें जब तक कि निर्धारित न किया गया हो। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम तीन महीने से कम उम्र के बच्चों को नहीं दिया जाना चाहिए। Enuff Capsule 100 मिलीग्राम के साथ शराब का सेवन न करें। किसी भी दुष्प्रभाव से बचने के लिए अपने चिकित्सक को अपनी स्वास्थ्य स्थिति और दवाओं के बारे में सूचित करें।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।